मैं आपको सिखाने वाली हूँ एक साल की बेबी के लिए दोतिस अलवार के कटिंग और स्टिचिंग करना वह भी बहुत ही इसी तरीके से तो यहां पर मैंने बचे हुए कपड़े के दो पीसिस रखे हैं जिनकी लंबाई और चोड़ाई मेंने सेम रखी है तो यहां पर 13-13 इंच मैंने इसे लंबाई में रखा है आप चाहिए तो इसे थोड़ा सा बढ़ा के रख सकते हो क्योंकि यह मेरा बचा हुए कपड़ा है और आप इससे 80 cm कपड़े में भी बना सकते हो तो यहां पर हमें देखिए एक साइड से कपड़ा उठा के इस तरह से ट्राइंगल सेप में रख लेना है तो यह देखिए हमारी बंद साइड एक साइड हमारी बंद है और दूसरी साइड हमारी ओपन साइड है तो मार्किंग हम ओपन साइड से करेंगे तो देखो पहले सबसे नीचे की साइड से हम पहुंचे के लिए मार्किंग करेंगे तो उपर की साइड हम आसन के लिए मार्किंग करेंगे चार इंच पर हम यहां पर आसन के लिए मार्किंग करेंगे अब यहां से हम सवा एक इंच पर इस तरह से इसको मार्क कर लेंगे अब यहां से इस तरह से इसको एक बॉक्स बना लेंगे और यहां से आसन के लिए गोलाई दे देंगे अब देखिए यहां से हमें एक इंच पे इस तरह से एक लाइन स्ट्रेट कर लेनी है अब इसको यहां से कट कर लेंगे अब यहां से भी आसन को हम कट कर लेंगे यह दिखिए अब नीची से हमें इस मार्किंग से हलका सा आदा इंच पर कटी यहां पर लगा लेंगे अब इसकी कटिंग हमने कर लिए हम बैल की कटिंग करेंगे तो यहां पर मैंने नाप के अरकोर्डिंग बैल करके रखी है जिसक तो हम देखिए पार्टों को किस तरह को अटेज करेंगे यह देखिए इस तरह से हमारे कुछ इस तरह से पार्ट हमारे अटेज होंगे तो यहां पर हमारी कटिंग कमपेट हो चुकी है तो अब हम इसकी स्टिचिंग करना सुरू करेंगे तो सबसे पहले हम देखिए दोनों इस तरह से लेंगे और एक साइट का आसन को हम जोड़ेंगे तो इस तरह से हम एक साइट आसन पर सिलाय लगा लेंगे दिखे इस तरह से आसन को सिल लेंगे तो यहां पर मैंने सिलाय लगा ली है अब दोनों साइट जो हमने कट लगा थे एक एक इंच के इसको भी हम प्रवाइब लगा लेंगे दोनों पर इस तरह से एक स्ट्रेट लगा लेंगे दोनों साइड में ने लगा लिए हैं अब देखिए हम लete को स्टियर लेंगे अब इस पर हम मार्किंग करेंगे और 12 पर हम और इस प्रेट लाइन ड्रॉ करलेंगे radar इस तरह से प्रेंगे और इस तरह से कैम वर्ल जालनी होगी तो अब बैल्ल को इस तहीर बीर से बंदेगीा करने हैं और यहां से कट लगा लेना है तो यह हमारे साइट के कट हैं यह देखिए इस तरह से अब हम इसमें सलवार को अटेच करेंगे और प्लेटें डालना स्टार्ट करेंगे दोनों किनारे को हम इस तरह से अटेच करेंगे और यहां से हम स्टार्टिंग से प्लेटें डालना स्टार्ट करेंगे तो पह इस तरह से रखेंगे अपने अपोजिट साइड हमें प्लेट डालने स्टार्ट करेंगे और एकदम एकवल प्लेटे हमें डालनी है कुछ इस तरह से तो देखिए हमारे कट अपस में यह मिल चुके हैं कि दोनों कट समारे मिलें अब हम अपनी अपनी साइड हम प्लेटे डालना स्टार्ट करेंगे यहां से कि इस तरह से छिए हमने बैक वाले आसन तक प्लेटे डाल ली है यह दिखिए तो किस तरह से आप देख सकते हैं एक साइड की प्लेटे हमने डाल ली है और इसी तरह हमें दूसरी साइड प्लेटे डालनी है दोनों साइड मेंने प्लेटें डाल ली है अब हम दूसरे साइड का भी आसन जोड लेंगे और यहां से हम सिलाय लगा लेंगे दोनों साइड जोड ली है अब नीचे की साइड हम पहुचा तयार करेंगे कपडे को इस तरह से फोल्ड करेंगे हैं कि दिखें रहने सिल लगा लेंगे आप दूसरे साइट पर हमें कपड़े को फोल्ड करेंगे यहां से भी हम इसको सी लेंगे यहां पर मैंने दोनों सरी पूरे हैं से सिलाय लगा लेंगे आसन को हम अच्छे से जोड लेंगे बिसाइं बराबर करके और यहां से सिलाई लगा लेंगे कि इस तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है तो नीचे की सिलाई भी हमने कंप्लेट कर लिएन अब उपर के साड़ हमें इस Alexis वेन। इस तरह से अपने बैल्ट को तायार कर ले इस तरह से तो ही यहां तक हमें थोड़सा हमें यहां पर होल छोड़ देना है ताकि हम इस पर लास्टिक डाल सके कि दिखे लास्टिक भी मैंने यहां पर डाल ली है और धोतिस अलवार हमारा बन के एकदम तयार है और आप देख सकते हों कितनी फिनिसिंग के साथ हमारा बनके तयार हुआ है बहुती सुन्दर दोतिसलवार हमारा बनके तयार हुआ है और मैं उमिद करती हूँ गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को जल से लाइक शेर करें और सस्क्राइब करें धन्यवाद